नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teacher's Solution के यूट्यूब चैनल पे। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ में आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ यूनिट फोर के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस, जो कि आपके रहेंगे समावेशी विद्यालय का सर्जन यानी कि क्रिएटिव एंड इंक्लूसिव स्कूल के आपके ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके रहेंगे, जो कि BEd 2nd Year का आपका ये सब्जेक्ट आपका रहता है। ठीक है, जो भी ये मैं बीएड के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन अब मैं बता रहा हूँ वो आपके चल रहे हैं mjpru university के। ठीक है, यानी कि महात्मा ज्योतिबा महात्मा ज्योतिबा फुले रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के जितने भी BEd 1st year 2nd year के हैं बच्चे, उनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज हमारी चल रही है। तो आज हम डिस्कस करेंगे आपके साथ यूनिट फोर, यानी कि तीन यूनिट में आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ। सेकंड लास्ट, सेकंड लास्ट इस पेपर की यूनिट ये आपकी चल रही है। तो फटाफट से डिस्कस करते हैं। यूनिट थर्ड जो मैंने अभी लास्ट आपको कराई है उसमें काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मिले हैं, तो वो यूनिट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यूनिट फोर में आपको काफ़ी कम क्वेश्चंस हैं, लेकिन यूनिट फोर भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, यूनिट फोर सही बताऊँ तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन क्वेश्चंस काफ़ी कम हैं। तो चलिए फटाफट से डिस्कस करते हैं। जो भी क्वेश्चंस मैं आपको बता रहा हूँ हंड्रेड परसेंट वो आपके एग्जाम में आएंगे। एक भी क्वेश्चन आपका यूनिट वाइज जितने भी इंपॉर्टेंट मैं बता रहा हूँ एक भी बाहर नहीं आएगा। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा, जिससे कि आपके पास वीडियो के नोटिफिकेशन आते रहें। कोई भी वीडियो आपकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की BEd 1st year 2nd year की मिस नहीं होनी चाहिए। ठीक है, बात करते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। इसमें फटाफट से देखते हैं कि कौन सा क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट आपका रहता है। ठीक है, पहला क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहता है वो आपका यह है कि समावेशी शिक-, समावेशी कक्षा कक्ष के प्रबंधन को स्पष्ट कीजिए। तो ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका रहता है। ऐसे भी आ सकता है कि कक्षा प्रबंध, कक्षा प्रबंधन से आप क्या समझते हैं, बाधित बालकों के लिए एक आदर्श समावेशी स्कूल का प्रारूप तैयार कीजिए। तो ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। What do you mean by the class management, prepare an outline of an ideal inclu-, ideal inclusive school for the disable children. तो ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट आपका रहता है। इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा या फिर अपने मॉडल पर इसको टिक कर लीजिएगा। ठीक है, आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा यूनिट फोर का। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहता है यूनिट फोर का, वो आपका यह है कि आधुनिक समय में समावेशी शिक्षा के लिए समावेशी विद्यालयों के योगदान को लिखिए। Write the contribution of inclusive school for a inclusive education in modern time. तो ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका रहता है। इसका स्क्रीनशॉट भी आप ले लीजिएगा। ठीक है, यूनिट फोर चल रही है, काफ़ी ज़्यादा अच्छे क्वेश्चन आपको इसमें देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा यूनिट फोर का। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहता है वो आपका यह है कि एक समावेशी विद्यालय में किस प्रकार की भौतिक सुविधाओं की आवश्यकता होती है। What are the infrastructure facilities required for an inclusive school. तो ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट रहता है। ऐसे भी आ सकता है कि एक समावेशी विद्यालय में किस प्रकार की अवसंरचना सुविधाएं की आवश्यकता होती है? What are the infrastructure facilities required for an inclusive school. तो ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट आपका रहता है, स्क्रीनशॉट भी आप ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं यूनिट फोर का, जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका यह है कि एक आदर्श समावेशी विद्यालय से आप क्या समझते हैं? What do you understand by an ideal inclusive school. तो ये क्वेश्चन भी आपका इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं यूनिट फोर का, जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। सारे क्वेश्चन मैक्सिमम शॉर्ट में ही हैं। एक आदर्श समावेशी विद्यालय की कौन कौन सी विशेषताएं हैं? What are the characteristic of an ideal inclusive school. तो ये क्वेश्चन भी आपका इंपॉर्टेंट आपका रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि इंपॉर्टेंट रहेगा आपका यूनिट फोर का। तो यही थे आपके यूनिट फोर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो मैंने कहा था कि काफ़ी कम है यूनिट फोर में क्वेश्चंस, लेकिन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यूनिट थर्ड में काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस थे, वो भी आपकी इंपॉर्टेंट थी। तो यही थे आपके। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा, जिससे कि आपके पास वीडियो का नोटिफिकेशन आते रहें। कोई भी वीडियो आपके बिल्कुल भी मिस नहीं होनी चाहिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा और कमेंट बॉक्स में भी मैं उस ग्रुप का आपको लिंक दे दूंगा, ठीक है। mjpru यूनिवर्सिटी के जो बीएड के बच्चे हैं उनका ग्रुप हमने टेलीग्राम पे अलग बनाया है, तो उसी ग्रुप में आपको बीएड के जितने भी mjpru यूनिवर्सिटी के यानी कि रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के बीएड के फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के बच्चे हैं, उनको अपने ही ग्रुप में आपको ज्वाइन करना है, ठीक है। इसका लिंक मैं आपको कमेंट बॉक्स में भी दे दूंगा और टेलीग्राम वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको इस ग्रुप का आपको लिंक मिल जाएगा। काफ़ी सारे बच्चे वहाँ पे जुड़ चुके हैं, तो आप भी वहाँ पर ज्वाइन हो जाइएगा, ठीक है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ वो आपके हंड्रेड परसेंट आपका एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे। तो अपनी मेरिट अच्छी बनानी है कम क्वेश्चंस को याद करके, तो आप इजीली इन क्वेश्चन को करिएगा और आराम से पास हो सकते हैं, ठीक है। तो चलिए ध्यान रखिएगा अपना, खुश रहेगा, पढ़ते रहेगा। धन्यवाद, नमस्ते, टाटा, थैंक यू।